तो आज की इस वीडियो में हम समझने वाले हैं कि अगर आपके पास कोई crypto है वजीर X के अंदर तो आप उसका कैसे कैसे इस्तिमाल कर सकते हो, कहां कहां उसे sell कर सकते हो या फिर उसे कैसे limit order option वगेर लगा के, मतलब basically selling के बारे में, selling के पूरा procedure के बारे में वजीर X के हम आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो देखिए, यहाँ पर funds में मैं आपको जाके दिखा देता हूँ मेरे पास BNB है और WRX है, INR में यहाँ पर कुछ भी नहीं है, ठीक है, तो अगर मैं इसको BNB को चाहता हूँ sell करना तो एक तो मेरे पास option हो जाता है कि quick buy पे मैं click करके, यहाँ पर Binance coin आ जाता है, इस पे जाके मैं simply sell कर सकता हूँ इसे बिल्कुल उसी time, उसी वक्त, उसी price के उपर, जो price इस वजीर X में चल रहा होगा, उसी पे मेरी BNB sell हो जाएगी लेकिन अगर मैं ऐसा नहीं चाहता कि ऐसा हो, तो मुझे यहाँ पर exchange पे click करना होता है, exchange पे click करके और यहाँ पर उपर मुझे कई सारे option देखने को मिल जाता है, एक तो यह favorites का होता है, अगर आप चाहो तो किसी भी crypto को यहाँ पर favorites में set कर सकते हो, simply यहाँ पर click करके और य P2P के साथ तो यहाँ पर यह system होता है कि अगर आपने एक भी बार INR deposit कर लिया, वजीरेक्स के अंदर basically INR deposit कर लिया, bank transfer का इस्तेमाल करके, तो आपके P2P यहाँ पर वजीरेक्स block कर देता है, और उसके साथ साथ crypto withdrawals भी block कर देता है, तो P2P वाला option तो यहाँ पर मेरा बंद अगर आप crypto को अपनी sell करने जा रहे हो, तो आपको कोई buyer मिलवा देता है, उससे connect कर देता है, फिर आपको उसको पैसे send करने होते हैं, वो आपको crypto send कर देता है, इस तरीके से खरीद बेच होती है P2P में, लेकिन उसके बाद आते हैं बाकी के यह 4 option, INR, USGD, WRX, BTC, अगर आपके पास bitcoin है, ठीक है, आपने bitcoin hold कर रखे, INR नहीं है, बिटकोईन है, तो आप इस wallet tab में आते हैं, और यहां से आके कोई सी भी crypto purchase कर सकते हैं, जैसे अगर मैं चाहूं कि मैं यहां पर BNB जो coin है, उससे खरीदना चाहता हूं, मेरे पास bitcoin है, INR नहीं है, तो मुझे simply इस पर क्लिक करना होता है, उसके बाद buy पर क्लिक करना होता है, और यहां पर कोने में दिख जाता है wallet BTC, इससे आपको पता चल जाएगा, आप sure हो जाओगे, कि जितने भी आपके पास BTC होंगे, उससे आप Binance coin खरीदने जा रहे हो, और फिर आप limit order option भी लगा पाओगे यहां तो यहां पर यह जो price लिख क्या रहा है, इसका यह मतलब है कि आपको मतलब जो BNB है, वो आप इतनी खरीद पाओगे, अगर आपके पास Bitcoin हुआ तो, जैसे यहां पर BNB का price चल रहा है, जो कि है यहां पर 29,200 के आसपास, इसका मतलब मैं एक BNB, अगर मेरे पास पूरी ए जाएंगे, तब जाके मैं एक BNB खरीद पाऊंगा, इतना Bitcoin मेरा जाएगा, 0.0074998, इतने Bitcoin जाने के बाद, एक BNB मैं खरीद पाऊंगा, मैं यहां पर limit order option भी लगा सकता हूँ, अगर मैं इसको minus कर दूँ, तो मेरे इतने कम जाने चाहिए, मतलब BNB का price इतना नीचे आ चाहिए, इतना percentage से, तब जाके मेरी यह buying यहां पर successfully हो पाए, लेकिन उसके लिए मेरे पास यहां पर BTC होने चाहिए, तो इस तरीके से आप Bitcoin आपके पास है, Bitcoin से आप कोई दूसरी crypto खरीद सकते हो, अगर मैंने आपको example के लिए दिखाए था, मेरे पास WRX है, मैं WRX से कोई दूसरी crypto खरीदना चाहता हूं, मान लेते हैं, यहां पर TRX ही खरीदना चाहता हूं, तो इसका यह मतलब हो जाएगा, WRX का मतलब simply हो जाएगा, जैसे TRX का price यहां पर इतना चल रहा है, तो मेरे इतने, मतलब इतने 0.5916 WRX जाएंगे, और एक UHDT, जो यह एक TRX crypto है, यह मैं खरीद पाऊंगा, तो इस तरीके से यह काम करता है, मेरे पास यहां पर 5.2 WRX हैं, अगर मैं 100% कर दूं यहां पर, तो total 84 रुपीज के आसपास के मेरे पास WRX हो जाते हैं, और amount हो जाता है, मेरे पास यहां 8, मतलब मैं 8 TRX खरीद सकता हूं, यहां पर 4.7 WRX से, अब यहां सेलिंग चार्जिस और यह सब आफर TDS यह सब आपको देखने को मिल जाते हैं, यह इस तरीके से कुछ काम करता है, अगर आपके पास UHDT हैं, तो आप ऐसे, मतलब बाइं यह सेलिंग कर सकते हो, लेकिन क्यूंकि मेरे पास BNB है, अगर आपके पास BNB जैसी क्रिप्टो है या फिर INR, मतलब UHDT, WRX, PTC, इन तीनों से हटके कोई क्रिप्टो है, तो फिर आपको यहाँ पर उस क्रिप्टो को डिरेक्ट सेल ही करना होता है, दूसरा कोई option आपके पास नहीं होता, और सेल के लिए भी आपको दो option मिल जाते हैं, जिसमें quick buy, मैं चाहूं तो BNB करना होगा, और यहाँ INR जो है, इस पर क्लिक करना होगा, और यहाँ पर BTC को सर्च कर लेना है, BTC, सौरी, BTC नी, BNB, BNB पर simply click करना है, और BNB INR, ठीक है, यह लिखके आ जाएगा, मतलब मेरे इतने INR में, 27,540 INR में, एक BNB आती है, तो मुझे इस पर simply click करना है, उसक 100% मैं चाहूँ, तो 100% यहाँ लगा सकता हूँ, मेरे पास इतना amount है, BNB का, 0.013, और मुझे मिलेंगे इतने, लेकिन मैं नहीं चाहता कि यह इसी price पे sell हो, मैं चाहता हूँ कि इसका price जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, तो कोई भी selling करना चाहेगा, आपके पास कोई product होगा, तो आपका price जब उस product का बढ़ जाएगा, तभी तो आप profit कमा पा होगे, तो उस पे आपको इसको plus चाहें तो आप कर सकते हो, अगर आप चाहते हो कि 30,000 पर यह पहुंच जाए, तब आपकी selling हो यहाँ पर, 30,000 पर, तब आप इसको इस तरीके से भी, मतलब limit order option, sell प अपने बात करिए, buying से related भी हम बात करने वाले हैं, तो उसके लिए इस चैनल को आप subscribe करके जरूर रख लीजिए, बाकी अगर आपको कोई सवाल है, वजीरेक्स selling से related, या वजीरेक्स के कोई option से related, या कोई भी problem है, तो उसके लिए आप comment जरूर कर सकते हैं, आपको आपके स निसा प्लंगर देए एल प्लंगर आ एल सकतरोय है, वजीर कर र disciplines, आपके से लाए लाओर ग prickाने में से अपके से लेकर सवाँ हैं, यजीरेक्स के लिए कम